यहां पर यह लोग मेरा बेकू बनाने की कोसिस करते हैं और पता है सबसे ज़्यादा दुख की बात क्या है मैं बन जाता हूँ बेकू तो भाई लो कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैक बैक दे वेलकम और स्वागत आपका एक बिरा न्यू गलत चीन से भरे पड़े पवजी दुमाईल गेम प्रे वीडियो में अब इस मैच में यार लोग मेरे को बेकू बनाने की कोसिस करते हैं कोसिस तो फिर भी दूर की बात है यार बना देते बेवकू बिल्कुल बुरी तरह बेकू बनता है खैर वो सारे गलत सीन थोड़ा आगे जाके होंगे फिलाल यार रु और मेरे को ऐसा लगता है यार निहत्ते बंदों को पकड़ना ना सबसे ज्यादा मुश्किल होता है रुकते ही नहीं है ये लोग और यहां अंदर गुसके देखता हूं तो यार बोट पे अत्याचार होने वाला होता है बोट के मूँ के सामने गन रखी होती है यार पेलने वाला था वो अच्छा हुआ मैं टाइम पे आ गया और अभी और भी बंदे है या और मैच ठीक से चालू नहीं हुआ है लेकिन दुखत चीजे चालू हो चुकी है किया तक नहीं ले पाया मैं बडर प्राइब है? है मंहीं प्रेन करके दो करें और यहां पर यार हर एक बंदा के मेरे को कुछ नहीं कर रहा है लेकिन मेरे पर टीमेट को पकड़ लेता है बिलकुल और अब यहीं पर दुबारा पकड़ेगा और यार कभी कभी मैं नहीं समझ पाता की क्यूं रोजोक में इतने बंदे क्यूं आते मैं आज तक नहीं समझ पाया जगा देखो मेरे को बिलकुल पसंद नहीं है छोटी छोटी घर एके घर दूर दूर पड़े होते हैं गन के नाम पे यार बहुत भटकना पड़ता है तब जाके मिलती है लेकिन यार लोगों को ये जगा बहुत पसंद आती है अब मेरे को कहीं और उतर के फिर रोजोक में आना यार चलता है मज़ा आता है लेकिन जब सीधा सुरुआत में ही यहां उतरना बहुत दिक्कते होती है और ये देखो एक और किल छूट गई और यहां पर मैं अपने टीमेट की आवाज में यार दुख देख पाता हूँ वो दर्द बार बार नौको ने का लेकिन इससे भी ज़्यादा खतरनाक चीज़ पता है क्या है मेरे टीमेट अभी तक तीन चार बार नौको चुका है और मेरे को एक गोली तक नहीं लगी है जहां तक मैंने को पता है यार हीलिंग मैंने पेली नहीं जब से उत्रा हूँ इतनी ही है और दस किल भी हो चुकी है लेकिन ये चीज़ ज़्यादा देर तक नहीं चलेगी क्योंकि यार जादा देर जाता नहीं कि मेरे साथ गलत सीन हो जाते हैं थोड़ा टाइम हो चुका है ये लोग हेल्थ की भी ऐसी तैसी हो गई अब सीन क्या रहता है आगे रोट के पार बंदे बैठे पड़े हैं और यार अगर आप उनकी गोलियां देखोगे न वो जो गन इस्तमाल कर रहे हैं यार वो देखके आप में बोलोगे कि भाई क्यूं ये लोग उतरे ही क्यूं यहां पे इतनी सस्ती गने चलाते हैं क्या अभी आगे बैठे हैं अब मैं भीक पाक करता हूं इन पे अब हेटसोट वगेरा मैं दोनों के पेल देता हूं लेकिन यार कोई ठीक से नोक नी हुआ अब देखो यहां पे देर तक रुक के कद्दू कुछ नी होने वाला अब यहां पे मैं बस सोच रहूं कि यार किया क्या जाए क्या इन पे सीधा अंधा रस कर दू वैसे भी सस्त ही गन पड़ी है मेरे ख्याल से एक बंदा सकॉर्पियन चला रहा है इतने बुरे हाल हुए पड़े हैं खैर अब उतर ही गए रुजोग तो यार जो मिला उसी से काम चलाना पड़ेगा और मैं साइट की तरफ भगता हूं पहले अब हमारे वो भाई पीछे की तरफ भग चुके हैं यानि कि यार अब अंधार रस कर सकते हैं तो मैं सोच रहत है यार सीधा रोट पार कर दू लेकिन यहीं पे कार खड़ी मिल जाती है तो हम इस पे धैड़ पैड़ बैठते हैं और अब न सीधा सीधा उनके घर के मूँ के सामने ठूकेंगे और उपर जाके पकड़ने की कुशिस होगी अब मैं यहां रुकता हूँ इस घर में भी बंदा है और आगे वाले घर में भी बंदा बैठा पड़ा है अब हमारे भाई जोस जोस में चत से चलांग पेल देते हैं भाई को लगाया होगा यार हम अंदर गुश चुके हैं लेकिन मैं बहुत धीट था वही रुका था और यार उजी क्या ही घतरना करने इस बंदे को पता तक नहीं चला होगा कि इसकी पेटी कब को बन गई भाई नेको सकोब कोल के बिल्कुल तयार बैठे थे मैं आया उजी चलाई और सीधा पेटी बन गई भाई एक गोली भी नहीं चला पाए कैर इसी के साथ आखिर गार जाके रुजोग खाली हो जाता है या तो फिर वही केमपर बचे होंगे एकाद तो यहां से मैं गाड़ी लेके जाता हूं और बहुत ही जल्द मेरा बेकू बनने वाला है बहुत बुरी तरह से बनेगा यार देखना जरूर क्यार इस से पहले कि मैं जाऊं और अच्छे से बे प्रिबॉल बास्केडबॉल साइबर क्रिकेट और इस्पोर्ट्स वगयरा पे बैट बूट लगा सकते हूं साथ ही साथ इसमें आपको साथ जार रुपए तक का बोनस मिलेगा आपके पहले डिपाजिट में अगर आप मेरा प्रोमो को इडियूज करते हूं चुकि कमेंट सेक्शियों में दिया गया होगा साथ ही साथ इसमें कई सारे मिनी गेम्स हैं तो आप वो खेल के भी पैसे कमा सकते हो और जीते वे पैसे विड्रॉ करना बिल्कुल हलवा है क्योंकि इसमें पेटीम पेपाल गूगल पे और बैंक ट्रांसफर सब कुछ है तो हाँ यार अग लोग मेरा बेकूब बनाने की कोशिस करते हैं और पता है सबसे ज़्यादा दुख की बात क्या है मैं बन जाता हूं बेकूब अब सीन क्या होता है यहां पर यह लोग एक बोट को पेलते हैं चार-पांच बंदे मिलके और मेरे को लगता है यार लड़ाईयां चल लिए और इधर पर अभी बस एक ही बंदा बाकी है और मैं पूरी जान लगा के चिल ला रहा हूं कि भाई बस पेल दे इसको और यहां पर मेरे को लगता है यार यह लोग कोशिश भी नहीं कर रहे थे मेरे को बेकूब बनाने की मैं खुद इतना बेवकूफ था कि खुद ही बेवकूफ बन गया अपने आपमे अपने आपमे कहानी अजोडली मैंने कि यार फलेर चला है सुकौड आयोगी लड़ाई बिड़ेंगी बग के चलो पेटिया बनानी पड़ेंगी यहां आता हूँ पता चलता है इन्होंने बस एक बोट को पेला और मैं फालतों में ही पूरी जान लगा के रसकर गया और यार गाड़ी इसकदर ठोकी की लेफ्ट में भी बंदे राइट में भी बंदे बिल्कुल गेर के पेला गया कैर वहां से बच गए मैं इधर आता हूँ डिरॉब देखने और यार मेरे साथ साथ कोई और भी आता है या वो कहीं और ही जा रहा था हम पकड़ लेते हैं और जिस हिसाब से गाड़ी भगरी है ना मैं समझ गया ये रुकने निवाली इसे रोकना पड़ेगा और भाई की गाड़ी की रफ़तार देख रहे हूँ बंदे ने मुड़के पीछे तक नहीं देखा बगाए जा रहा है बगाए जा रहा है और साथ ये साथ भाई नौक भी हुए हैं यानि कि इसके टीमेट वहीं आगे की तरफ कही हैं देखो गेम के टैम में इतना दिमाग नहीं लगाता अभी विवस तुके पेल लाओं क्योंकि आगे जाके मेरे को ठीक तीन बंदे मिलते हैं और मेरे को लगता है यह इधर पे जा और यहां पे यार देखो पिछली बार मेरा पहाना था कि भाई बेकू बना के नौक कर दिया गेर के पेला गया अब यहां पे तो यार सिर्फ और सिर्फ मेरी मुर्गता की वज़े से नौक वाऊं वैसे पिछली बार भी मेरी मुर्गता थी खैर रिवाइव में मजे से हो और अब M के निकालनी पड़ेगी और यहां पर मेरे को चुप चाप से अंदर गुशना चाहिए था लेकिन मैं बोलता हूँ यार यह एक सस्ता घर है इसमें फटेगा मेरा नेड़ इसमें अंदर ही गुशना है और यह लोग यार बिलकुल खतरनाक तरीके से एक छोटे घर के कोने में चुपे होते हैं गाड़ी देखोगे पूरी जाड़ी में रख रखिये गाड़ी ताकि किसी को दिखाई न दे खैर हमको गाड़ी दिखाई दे जाती है और यार बंदे भी मिलते हैं और ये भी पूरे तीन बैठे होते हैं अब तो यार मेरे को पक्का लग रहा है कि वो बंदा इनी का टीमेट था इनी के पास आ रहा था भाई को रस्ते में पेल दिया गया खैर इसी के साथ M के उनके मेरे पड़ी है गनू की कोई दिक्कत नहीं है पेटिया बनाने में बिलकुल मजाने वाला है तो मैं गाड़ी आगे की ओर लेता हूँ और देखो यार मेरा टीमेट अभी तक बहुत टाइम से चोती बार या पांचवी बार नौक नहीं हुआ है मेरे दिमाग में ये चल्ला होता है और उसके बाद ये हो जाता है और इधर भी दूबारा से सेम सीन होते हैं मेरे को एक गुली ने लगी लेकिन भाई की नौक या पेटी तक बना दी इस बार और यहां स्कूल पे बैठे बन्दों को भी ये लोग दूर से गोलिया पेले हैं अब सकूल वाले बन्दे ठिल गए बस सामने वाले बन्दे बाकी हैं यार किसने सोचा था कि पहाड पे चुपके बैठे होंगे बिल्कुल लेट के पेला होगा कि अब मेरे को भी निकलना पड़ेगा इधर से अब ये पहाड वाले पहले ओपन में खड़े होंगे पूरी चौड में थे और अब ठिल रहे हैं एक एक करके यहां पे काश काश मेरा सप्रय यार थोड़ा सा थोड़ा सा महंगा हो जाता एक बार के लिए गोली मैं थोड़ी बहुत पेल देता हूं लेकिन यार आखिर की गोली कोई मिनी चौदा पटका देता है और मुग के सामने से किल लेते लेते रह गया मैं और इसी वज़ा से यार तीस किल होने के इतने करीब आके मैं कर नहीं पाता तीस किल और अब भगना भी पड़ेगा इधर से और ये घर पे बैठे लोग समोक मैंजस करने की पूरी कोशिश करते हैं जान लगा दी डीपी चला दी मिनी चला दी लेकिन मैं बच के निकल लेता हूं किस्मत साथ दे गई अब यहां से मैं गाड़ी पहले इधर उधर बगाता हूं बंदे ढूड़ने के लिए काफी पह farmers देखो जुन चूटा है लेकिन बंदे अवी भी चुप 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 कर खेल ले तो एका चकर लगाने के बाद आखिर कार यहां सामने वाले घरों पे बंदे आ चुके यहां लेकिन यार वो लोग पीक करके राजी ही नहीं हैं मैं यहां काफी देर रुका लेकिन पी होगा अब मैं उधर पे घंट रुका था किसी ने एक पीक तक नहीं किया मेरे को ठीक से भी नहीं पता चला था कि यार बंदे है की नहीं मेरे ख्याल से बस गाड़ी देखी थी मैंने लेकिन जैसी मैं गाड़ी लेके आया हर एक बंदा गूलियां पेल रहा है और अब नेट क करने की कुछिस करता हूं नाकाम कुछिस और ये वाला बंदा जो दूर से गूली चला रहा है ना मेरे ख्याल से ये बंदा भी मेरी एक काड़ गिल चोरी कर गया पता नियार गोलिया बहुच चली थी पेल दिया होगा उसने किसी को दुख हो रहा है आब और आखिर काड़ जाके सच्ते सप्रे से एक बंदा नौक होई जाता है और मेरे ख्याल से आर अगर वो बंदा उधर लेटता नहीं न तो मैं उच्छे नौक भी नहीं कर पाता क्या ही करे सप्रे बहुती सस्ता चला है कासकर इस मैच में हजार गुना सस्ता हो गया है खैर वो नौक पड़ा है मैं इंतिजार कर रहा हूँ किसी के आने का और इसी के साथ देखते देखते बस एक आखरी बन्दा बाकि है और यार हम सब को पता है कि वो सापी बना होगा अब किधर पे वो पता करने के लिए हम लोग डेडाई की दिमाग लगाते हैं काम नहीं हाता वैसे और यहां पर हम और में पता करने की कुशिस करते है कि आगरी बंदा लेटा किधर है अब हर कोई पता नहीं क्या-क्या बोलता है कोई केड़ी गिना रहा है कोई कुछ बता रहा है बंदा किधर लेटा है कोई नहीं बता रहा अब जहां तक मेरे को लगता है सामने वाली जगा बिल्कुल साफ है यानि कि यह बंदा कहीं पीछे की तरफ लेटा होगा तो यह वो भी लेटा है मैंने सुचा मैं घर के अंदर लेट जाता हूँ और लेटते लेटते आखिर कार काफी देर यहाँ पे time फोड़ने के बाद time pass करने के बाद बंदा दिखे जाता है और हमेशा की तरह ये भाई भी लेटे पड़े हैं देखो यार साब की जिन्दगी जड़ा गौर से देखो आराम से देखो और यार कुछ भी कहो बंदे ने दिमाग लगा जरूर दिया था भाई ने पहले लेट के हील करने के जगा समूक फेका अब मेरे ख्याल से यार मेरे को भी लगता है कि उसको भी पता था कि मेरे को पता है वो किधर लेटा पड़ा है बस भाई अपनी आकरी कुछिस कर रहे थे कैर वो समूक में चुकता है मैं बोलता हूँ यार मैं नहीं चाता है ये गायव हो जाए क्यूंकि साप लोग बहुत जल्द गायव होते हैं तो मैं समूक में अज़स करता हूँ और ही कर सकते हैं तो वास भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही बहुत बहुत शुक्राइब वीडियो देखने के लिए जाते जाते एक एक एक्स बैट चेक आउट करना मत भूलना अगर आप कोई सब चीद का सौक है उसकी लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिल्कुल ट के लिए और हाँ भाई लोग तुम्हारा भाई डेली नोनो लाइफ पे लाइस से ट्रीम वगरा करता है रात के 9 बज़े से तो यार वहाँ पे फॉलो करना मत भूलना नोनो लाइफ की लिंक भी डिस्क्रिप्शियों में होगी बिल्कुल टॉप में बस डाउनलोड करो और नाम सर्च करना और फॉलो पिल देना तो कर मिलते है भाई लोग यार बाई बाई झाल